Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. Friends, बात करेंगे suzlon energy share के बारे में। आप सबको पता है ये एक पेनी स्टॉक है और फिर और अभी कुछ टाइम पहले ये थ्री या फोर रुपीस के आसपास मूव कर रहा था। तो फ्रेंड्स, हमने देखा कि लास्ट सेशन में इस शेयर ने थ्री परसेंट की अप मूवमेंट दी है। अब एक न्यूज़ निकल के आई है फ्रेंड्स सामने, उस न्यूज़ के बेसिस पे आप समझ पाओगे कि ये शेयर फ्यूचर में कैसा परफॉर्म करेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो सब शेयर होल्डर्स को पता होनी चाहिए या उन्हें भी पता होनी चाहिए जो इस शेयर पे नज़र बना के रखे थे। तो फ्रेंड्स, न्यूज़ ये है कि lenders agree to raise wind energy from Suzlon energy stake to thirty five percent. तो फ्रेंड्स, मतलब ये है कि जो सुजलॉन के जो कर्जदार हैं, जिनके पास इकतालीस सौ करोड़ रुपए का कर्ज है जो कंपनी पे, जो वो कर्जदार जो उस कर्ज को मांग रहे हैं, अब इस कंपनी को उन्हें ब्याज नहीं देना पड़ेगा, जो कि अब तक ये कंपनी उन्हें ब्याज दे रही थी, अब उन्हें इसका लिए ब्याज नहीं देना पड़ेगा। अब उनको ये इक्विटी कर देगी और शेयर्स दे देगी उनको। तो ये इक्विटी में कन्वर्ट करके उन लोगों को ये शेयर्स दे देगी। तो अब वो शेयर्स को रखेंगे उसको, और शेयर्स पे अगर उन्हें प्रॉफिट होता है तो वो प्रॉफिट अर्न करेंगे, लॉस होता है तो लॉस अर्न करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब suzlon energy को ब्याज देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्यूचर में, बिकॉज उसके ब्याज देने की बजाय वो उनको अपने इक्विटी का स्टेक दे रही है। तो मार्केट में ये जो न्यूज़ आई है, इससे एक बहुत ही पॉजिटिव एनवायरनमेंट बना है इस शेयर के लिए और इस शेयर में एक तेजी भी देखी गई है। फ्रेंड्स, आप सबको इस पे buy करने की जो रिकमेंडेशन थी वो थी, अगर ये साढ़े नौ के लेवल पे आप लोग इस पे एंट्री ले सकते थे, वहां से इसने एक बहुत अच्छी अपसाइड मूवमेंट पकड़ी है और ये आगे अपसाइड ट्रेंड में ही होने के इसके ज्यादा चांसेस हैं। फ्रेंड्स, फ्यूचर में ये कैसा परफॉर्म करेगा, तो फ्यूचर में ये शेयर आपको फिफ्टीन रुपीज का लेवल भी ब्रेक करता दिखेगा। बात करें इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो लास्ट क्वार्टर में जो इसके रिजल्ट आए थे वो है थर्टी सेवन करोड़ रुपीस का इस कंपनी को प्रॉफिट हुआ था। फ्रेंड्स फ्रेंड्स जो कंपनी अभी तक लॉस में चल रही थी अब वो एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बन गई है। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है। और अब आप समझ ही सकते हो कि फ्यूचर में अगर इसको ब्याज भी नहीं देना पड़ेगा तो फ्यूचर में इसका क्वार्टरली रिजल्ट्स और बढ़ेंगे और फ्यूचर में अगर प्रॉफिट हंड्रेड करोड़ तक जाता है तो ये शेयर एक रॉकेट बनता फ्रेंड्स आपको जरूर दिखेगा। तो फ्रेंड्स, इस न्यूज़ के बेसिस पे आप इस शेयर में एंट्री कर सकते हो। ये शेयर आपको लॉन्ग टर्म में एक बहुत अच्छा परफॉर्म करता दिखेगा, बिकॉज आप सबको पता है कि इंडिया में अब जो इलेक्ट्रिसिटी फ्यूचर में जनरेट होगी उसका सोर्स हमारे पास रिन्यूएबल एनर्जी ही है। हम कोल पे ज़्यादा देर तक डिपेंड नहीं रह सकते, तो रिन्यूएबल एनर्जी का सेक्टर फ्यूचर का सेक्टर माना जा रहा है और आपको भी पता है कि ये कंपनी रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की है। तो जो आज अभी एक पेनी स्टॉक है जो अभी टेन रुपीज़ के आसपास आ गया है, ये आपको एक बहुत जल्दी एक बड़ा लेवल ब्रेक करता दिखेगा।
तो फ्रेंड्स, न्यूज़ अगर आप समझ गए हो तो न्यूज़ यही थी कि अब इस कंपनी को, जो इस कंपनी पे कर्ज है इकतालीस सौ करोड़ का, अब वो उसे ब्याज नहीं देना पड़ेगा, वो उनको अपने इक्विटी के शेयर्स दे देगी। तो फ्रेंड्स, आगे चल के बात करते हैं कि फ्यूचर क्या है कंपनी का। तो आप सबको पता है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर का फ्यूचर बहुत ही अच्छा है, बिकॉज फ्यूचर में जो बिजली जनरेट होगी वो यहीं से होगी। एक बार जो लेवल का ब्रेकआउट हो जाता है तो उसके बाद वो शेयर आगे बढ़ता है। तो इसने जो अपना रेसिस्टेंस जो है वो इसने अपना तोड़ दिया है और अब इस शेयर में एक बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिलेगा बिकॉज ये अपने रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट कर चुकी है। लास्ट सेशन में इस न्यूज़ के बाद जो लास्ट सेशन में वॉल्यूम देखा गया वो बहुत ही अच्छा वॉल्यूम था। फाइव करोड़ का वॉल्यूम लास्ट सेशन में देखा गया है फ्रेंड्स, और वो भी फिफ्टी परसेंट डिलीवरी के साथ देखा गया है। पहले शेयर में डिलीवरी कम थी, लेकिन आफ्टर दिस न्यूज़ जो डिलीवरी देखी गई लास्ट सेशन में वो फिफ्टी परसेंट की डिलीवरी उठाई है शेयर होल्डर्स ने। तो फ्रेंड्स, अगर मैं आपको बहुत जल्दी का एक टारगेट दूं तो शॉर्ट टर्म में आपको थर्टीन का लेवल ब्रेक करता मिलेगा। और आपको एनालिस्ट जो इसको सजेस्ट कर रहे हैं कि आपको इस शेयर को कितने टाइम तक होल्ड करना चाहिए, तो फ्रेंड्स वन ईयर तक तो आपको इस शेयर को होल्ड करना चाहिए। आपको एक बहुत अच्छा मल्टी बैगर रिटर्न देखने को मिलेगा with in a year. RSI बता दूं तो आरएसआई भी इस शेयर का फिफ्टी पॉइंट थ्री का लेवल है, जो कि एक बहुत अच्छा लेवल इसने मेंटेन कर लिया है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये थी शेयर से रिलेटेड न्यूज़ जो पता होनी चाहिए, बिकॉज मैं आपको रैंडमली नहीं बोलूँगी कि ये शेयर आगे बढ़ेगा। हम, मैं आपको इन्फॉर्मेशन देती हूँ विद द करेक्ट न्यूज़ जो मार्केट में आती है, बिकॉज फॉर एवरी शेयर कोई ना कोई न्यूज़ फ्रेंड्स मार्केट में आती रह, रहती है। तो इस शेयर से रिलेटेड यही न्यूज़ थी कि इनको अब ब्याज नहीं देना पड़ेगा। ये बहुत अच्छा इन्होंने एक कदम उठाया है अपने शेयर को, अपनी कंपनी को प्रॉफिट में लाने के लिए, और अब कंपनी प्रॉफिट मेकिंग हो गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसमें कितना भी अमाउंट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो वो आपकी मर्जी है, बट आपको थोड़ा सा अमाउंट इस शेयर में लगा के रखना चाहिए एक अच्छे रिटर्न के लिए, बिकॉज आपको भी पता है अब इंडिया एक आत्मनिर्भर भारत बनने वाला है और रिन्यूएबल एनर्जी एक बहुत अच्छा सेक्टर है फ्यूचर के लिए। फ्रेंड्स, चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल बटन को कर दीजिए प्रेस, सो दैट आपसे important updates with correct news of shares बिल्कुल भी मिस ना हो। और वीडियो को कर दीजिए like and share, so that जो और होल्डर्स हैं suzlon energy के या जो इंटरेस्टेड है suzlon energy में एंट्री लेने के लिए, उनके पास भी ये न्यूज़ पहुंच सके। Friends, thank you so much, thank you so much for your support.